नमस्कार, जय श्री राम। आज हमारे साथ है senior political analyst omkar chaudhary sir. आपने कई बार हमारे चैनल पे देखा होगा, मुझे इनके चैनल पे देखा होगा, लेकिन आज मैं थोड़ा गंभीर चर्चा करना चाहता था, इसलिए गंभीर व्यक्ति को बुलाया है। मेरी मुस्कुराहट पे मत जाइएगा। जो एक राजनीति में काल नेमी के आगमन को मैं सेंस कर पा रहा हूं, क्या मेरा डर औरों को भी वो दिख रहा है, इसके लिए ओमकार सर को मैंने बुलाया। ओमकार सर, पहले कर्नाटक से चर्चा कर, करेंगे, उसके बाद हम मोदी जी के वर्ल्ड लेवल की पॉलिटिक्स में जो बदलाव आया है उस पर भी बात करेंगे। कर्नाटक में एक चीज देखने को मिली जो कि अद्भुत है। पूरा खान मार्केट गैंग सनातन धर्म को चिढ़ाने के लिए गौमूत्र का प्रयोग और अपमानित करने के लिए कर रहा था, पिछले चार पांच सालों से कर रहा है। लेकिन कर्नाटका असेंबली को पवित्र करने के लिए गौमूत्र के अर्क का इस्तेमाल किया गया, प्रयोग किया गया। Congress की जीत के बाद ये थोड़ा सरप्राइजिंग नहीं लग रहा है? क्या Congress वापस Soft Hindutva की तरफ जा रही है?
देखिए, Congress की जो नीति है, रणनीति है, जो फार्मूला है 2024 को लेकर के, वो कुछ-कुछ तो समझ में आ रहा है। एक तो ये है कि मुस्लिम वोटों का ध्रुवीकरण किया जाए, उनको एकजुट किया जाए।
हम्म।
दूसरे, हिंदू वोटों को विभाजित किया जाए, बांटा जाए, यानी हिंदू मतदाताओं को भ्रमित किया जाए। और उसमें किसी हद तक वो किसी-किसी राज्य में कामयाब भी होती हुई दिखाई दे रही है। हिमाचल में भी हमने देखा है, कर्नाटक में भी हमने देखा ही है। और तीसरा जो है उनका फ्रीबीज, जो उन्होंने कहीं ना कहीं अरविंद केजरीवाल से आयातित कर लिया है, या उससे पहले दक्षिण भारत में भी अम्मा के नाम से मशहूर जयललिता ने ये शुरू किया था बहुत साल पहले कि फ्री बांटो और मत हासिल करो, सरकार हासिल करो, सरकार पर कब्जा करो।
हम्म। हम्म, ठीक है।
वो नीति, रणनीति बहुत हद तक कामयाब रही Congress की कर्नाटक में। कर्नाटक में कुछ तो एंटी इनकम्बेंसी फैक्टर था, कुछ वोटों की कमी, कुछ जेडीएस के वोट खिसक करके Congress की तरफ आए और जैसा कि तमाम विश्लेषणों में हमारे आपके सामने आया, दर्शकों के सामने आया कि अधिकांश मुस्लिम वोट जो हैं वो Congress को चले गए।
हम्म। हम्म।
तो इसका फर्क पड़ा वहां पर। अब ये चीज जो हो रही है कि साहब विधानसभा को पवित्र करेंगे, उसके परिसर को पवित्र करेंगे और गोमूत्र छिड़क करके करेंगे, इसको लेकर के जहां ये आशंकाएं व्यक्त की जा रही है जो आपने की है, वहीं जो इनके कट्टर समर्थक रहे हैं और जो इकोसिस्टम का भी हिस्सा रहे हैं, उनकी तरफ से बड़ी तीखी प्रतिक्रियाएं आ रही हैं।
हम्म। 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 हम्म।
उनमें से एक का ट्वीट में देख रहा था, उन्होंने कहा कि दो चम्मच गोमूत्र इनको पी भी लेना चाहिए।
जी। हम्म।
तो इस तरह के जो रिएक्शन हैं ये क्या शो करते हैं कि ये इनको नुकसान भी पहुंचाएंगे। आप अगर वास्तव में वो नहीं हैं जो शो करने की कोशिश कर रहे हैं, तो ये कई बार आपके लिए नुकसानदेह भी हो सकता है।
ठीक है।
जी।
लेकिन ओमकार सर, जिस प्रकार से हम देखते हैं कि मुस्लिम वोट हमेशा एक टैक्टिकल वोटर रहा है, वो मुझे नहीं लगता कि वो जानता है कि Congress भले गौमूत्र का छिड़काव कर रही है, लेकिन वो है सेकुलर और वो हमारे फेवरेबल की है, तो हमें उनको वोट करना चाहिए। ये प्रॉब्लम हिंदुओं के साइड होती है कि जैसे ही नरेंद्र मोदी कोई अलतकिया करने का प्रयास करेंगे या जियोपॉलिटिक्स को संदर्भ में रखते हुए मुस्लिम्स के लिए कुछ बात करेंगे तो हिंदू भड़क करके वो कहते हैं नोटा दबा देंगे या Congress को वोट करेंगे। बीजेपी को ये भी डेंट कर रहा है, आपको नहीं लगता?
देखिए, जब वोटिंग का समय आता है तो जो <laughs> थोड़ी बहुत नाराजगियां भी होती हैं किन्हीं इश्यूज को लेकर के, किन्हीं बयानों को लेकर के, किन्हीं नीतियों को लेकर के, वो भी गौण हो जाती हैं। बहुत कम ऐसे प्रतिक्रियावादी होते हैं जो नोटा का बटन दबाते हैं। बाकी तो उस समय देश के भविष्य के लिए ही हर आदमी वोट डालता है।
हम्म।
अगर आप विचारधारा के प्रति, सिद्धांतों के प्रति, हिंदुत्व के प्रति, हमारी जो सांस्कृतिक एक पहचान है उसके प्रति और एक काम करने वाली सरकार के प्रति पूरी तरीके से प्रतिबद्ध हैं, तो फिर जब चुनाव का समय आता है तो फिर आदमी वही फैसला करता है जो वो राष्ट्र हित में उचित समझता है।
हम्म।
बाकी रही बात इसकी कि मुसलमान जो हैं, अल्पसंख्यक जो हैं, वो टैक्टफुली मतदान करते हैं, इससे मैं बहुत हद तक सहमत हूँ। लेकिन जब हम ये बात करते हैं तो हमें ये भी मान लेना चाहिए कि पूरे देश में Congress मजबूत नहीं है।
ऐसे बहुत सारे राज्य हैं जहां Congress का कुछ खास नहीं है।
हम्म।
मैं तो पिछले दिनों एक प्रोग्राम भी किया था इस पर कि नौ राज्यों की 320 सीटें ऐसी हैं लोकसभा की जहां Congress के पास केवल नौ सीटें हैं।
हम्म। हम्म।
इनमें उत्तर प्रदेश भी है, इनमें बिहार भी है, इनमें पश्चिम बंगाल भी है, उड़ीसा भी है, महाराष्ट्र भी है, इनमें बहुत सारे स्टेट हैं। तो वहां पर मुसलमान Congress के कमजोर हारने वाले प्रत्याशी को वोट क्यों करेंगे? तो वहां तो वो देखेंगे कि अगर ममता बनर्जी का प्रत्याशी भारतीय जनता पार्टी को कड़ी टक्कर दे रहा है तो वहां ममता बनर्जी के प्रत्याशी को वोट देंगे। बिहार में वो लालू और नीतीश के प्रत्याशी को वोट करेंगे। उत्तर प्रदेश में उत्तर प्रदेश में अखिलेश यादव को वोट करना पसंद करेंगे या मायावती को करेंगे।
वो तो अलायंस में है लेकिन।
Congress का तो कुछ खास है नहीं उत्तर प्रदेश में।
हम्म।
एक सीट आई थी पिछली बार रायबरेली वाली, अमेठी से राहुल गांधी तक हार गए थे। तो इसलिए वैसे ठीक है कि आप जेस्चर के लिए, फोटोग्राफ के लिए, वीडियो बनवाने के लिए, एक संदेश देने के लिए आप इस तरह की हरकतें कर रहे हैं, लेकिन इसका कोई बहुत बड़ा इम्पैक्ट आएगा राष्ट्रीय स्तर पर, मुझे लगता नहीं।
हम्म। Congress की पॉलिसी में एक और चेंज मैं देख रहा हूं जो कि बड़ा गजब का है। पिछले आठ साल से इस पॉलिसी पे बात तो हो रही थी Congress की तरफ से कई लीडर्स पे, वो पर वो चेंज नहीं दिख रहा था। Congress ने मेक श्योर किया कि अलायंस में आम आदमी पार्टी जैसी पार्टी का एंट्रेंस ना हो। कल नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव भी केजरीवाल का प्रपोजल लेकर के गए थे, खास करके ऑर्डिनेंस पे, इसमें उन्होंने मना कर दिया। दूसरा जो है तेलंगाना में लोगों ने कहा कि केसीआर या फिर जगन मोहन रेड्डी, दोनों जगह पे सीमांध्रा और तेलंगाना में आ, ये किया जाए, उन्होंने साफ साफ कह दिया कि Congress अकेले लड़ेगी। तो क्या उनको ये लग रहा है कि भारत जोड़ो यात्रा से जो मुस्लिम वोट इंटैक्ट हुआ है अब वो वापस उनकी तरफ शिफ्ट हो रहा है? क्योंकि दिल्ली नगर निगम में भी हमने देखा कि वो आम आदमी पार्टी को छोड़ करके Congress की तरफ, हार्डकोर Congress की तरफ गए। इधर कई मस्जिदों के इमाम और आ, जो वहां के हैं उत्तर प्रदेश के देवबंद के, उन्होंने भी कहा कि अब हम Congress पार्टी को ही वोट करेंगे। क्या ये मैसेज जा रहा है?
नहीं, देखिए, जहां-जहां Congress मजबूत स्थिति में होगी, हो सकता है कि वहां पर मुस्लिम उसको वोट करें, लेकिन अगर कहीं किसी सीट पर हारने की स्थिति में Congress होगी तो वहां मुस्लिम क्यों इनको वोट करेगा?
हम्म हम्म।
दूसरी बात ये भी है ना कि एक और पॉइंट आपने कहा था अभी,
देवबंद वाला?
और
तेलंगाना या केजरीवाल से
हाँ, तेलंगाना केजरीवाल वाला जो इशू है, इसमें देखिए कई स्टेट हैं, केवल तेलंगाना और दिल्ली नहीं है।
हम्म, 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 हम्म,
उनमें नवीन पटनायक का स्टेट भी है, उनमें आंध्र प्रदेश का भी है।
हम्म,
कई ऐसे राज्य हैं जहां के चीफ मिनिस्टर Congress पार्टी के साथ खड़े होते हुए नहीं दिखना चाहेंगे।
जी।
ममता बनर्जी क्यों नहीं गई बंगलुरु, या अखिलेश यादव क्यों नहीं गए?
हम्म,
उनको तो न्योता था ना दोनों को, वो भी नहीं गए, क्योंकि वो नहीं खड़े होकर होना होने होते हुए दिखना चाहते Congress के साथ।
हम्म, ठीक बात। हम्म,
अतीत में ऐसी गलतियां भारी पड़ी हैं पॉलिटिकल पार्टियों को।
हम्म,
उनको लगता है मतदाताओं को कि जब अखिलेश यादव भी बेंगलुरु पहुंच गए Congress के शपथ ग्रहण में, जब ममता भी पहुंच गई, जब केसीआर या अरविंद केजरीवाल भी पहुंच गए, तो फिर Congress को क्यों ना वोट दिया जाए।
हम्म,
इसलिए सारे सतर्क हैं।
हम्म,
जो ये इशू है ना ऑर्डिनेंस वाला, जिस पर अरविंद केजरीवाल अब भारत भ्रमण कर रहे हैं और नीतीश कुमार ने भी ठेका ले लिया है कि मैं भी भाजपा विरोधी जितने दल हैं उनको एकजुट करूंगा इस मुद्दे पर और राज्यसभा में हम भारतीय जनता पार्टी को ढालेंगे।
जी,
ये वो शेख चिल्ली वाले सपने हैं जो कभी जमीन पर उतरने वाले नहीं हैं। ऐसे बहुत सारे इश्यूज थे जिनका Congress ने भी और कई दलों ने विरोध किया राज्यसभा में, और ये उस समय किया था जब 100 से भी कम एमपी राज्यसभा में भारतीय जनता पार्टी के थे।
हम्म,
आज तो 110 हैं और दो दो अभी और मनोनीत होने वाले हैं, 112 हो जाएंगे।
हम्म, आज तो 110।
इनको चाहिए 118। तो क्या 6 या 8 और एमपीए नहीं जुटा पाएंगे? अतीत में भी हमने देखा है ऐसे बहुत सारे मसले आए हैं। जब लोकसभा से तो इजीली पास हो गया, राज्यसभा में अड़ंगेबाजी करने की कोशिश की गई, लेकिन मोदी सरकार ने जो फ्लोर मैनेजमेंट जिसको कहते हैं, पर्दे के पीछे से अमित शाह और दूसरे लोगों ने, उन्होंने मैनेज किया।
हम्म,
नवीन पटनायक ने
जब 370 पे हो गया तब तो इस पे तो हो ही जाएगा।
नवीन पटनायक ने इनका साथ दिया है, जगन मोहन रेड्डी ने इनका साथ दिया है, कई दूसरे छोटे दलों के सांसदों ने इनका साथ दिया है। मुझे नहीं लगता कि इसमें कहीं कोई फांस अड़ेगी।
ठीक बात।
और फिर भी अगर अड़ेगी भी तो जैसे अटल बिहारी वाजपेयी ने एक मामले में संयुक्त सत्र बुला लिया था लोकसभा और राज्यसभा का, नरेंद्र मोदी भी बुला लेंगे, फिर कौन पास करने से रोकेगा इनको?
हम्म, हम्म, हम्म,
तो ये बिल्कुल ऐसा मसला नहीं है।
हाँ, ये भी इंटरेस्टिंग।
हाँ, आप ड्रामेबाजी के लिए रोज रोज कभी आप कलकत्ता, कभी आप मुंबई, कभी आप दूसरी जगह जाकर के रोज प्रेस कॉन्फ्रेंस करें, रोज मोदी को गाली गलौज करें, वो ठीक है, वो आप कर लीजिए। लेकिन अगर आप ये सपने देख रहे हैं कि इस कवायद से आप उस विधेयक को रोक पाएंगे जो कड़ा संशोधन करने जा रही है, बड़ा संशोधन करने जा रही है केंद्र सरकार, तो वो नहीं रुक सकता है।
दर्शकों से निवेदन है कि वो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, आ, क्योंकि वो निवेदन आप आजकल आप लोग को करना पड़ता है, और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मोदी इज द बॉस अब आते हैं, बड़ी बेचैनी है सर खान मार्केट गैंग में। पहले दर्शकों को मैं थोड़ा सा ये सुना दूं, ये ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री हैं और इन्होंने जो कुछ भी कहा, इसके बाद एक पूरे सेगमेंट में गजब की बेचैनी है। पहले ये सुन लेते हैं।
Bruce Springsteen, and he didn't get the welcome that Prime Minister Modi has got. Prime Minister Modi is the boss. My friend.
आ, ओमकार सर, ये थोड़ा ये ब्रूस स्प्रिंगस्टीन से भी ज्यादा बड़ा इनको बताया। इसके पहले पपुआ गिनी के जो प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने पांव छू लिया। अब बड़ा ज्योग्राफिकली पपुआ गिनी जो है वो इम्पोर्टेंट है। वहाँ पे यूएसए इतने दिनों से लगा हुआ है कि पोर्ट वगैरह बनाने का परमिशन मिल जाए, आ, उसको मनाने के लिए लगा हुआ है। ये जो करिश्मा है नरेंद्र मोदी का, इसके बाद खान मार्केट गैंग में इतनी बेचैनी क्यों है? उनका तो इस इससे कोई लेना देना है नहीं। इनफैक्ट राजदीप सरदेसाई ने इतना घृणित बयान दिया, आ, आज तक मैंने कभी ब्रिटेन वाला के ब्रिटिश ब्रिटिश पत्रकारों को ये पूछते हुए नहीं देखा कि आपने पाकिस्तान का किसी मुद्दे पे समर्थन क्यों किया, भारत का क्यों नहीं किया, या न्यूयॉर्क टाइम्स या वॉशिंगटन पोस्ट कभी यूएस के प्रेसिडेंट से ये नहीं पूछती कि आपने भारत को छोड़ के पाकिस्तान जैसे टेररिस्ट स्टेट का क्यों सपोर्ट किया। लेकिन राजदीप सरदेसाई ने कहा है कि आपने रशिया का यूक्रेन से जाने के बावजूद रशिया का विरोध क्यों नहीं किया, जबकि भारत रशिया से पेट्रोलियम और सारी चीजें ले रहा है। हालांकि जयशंकर जी ने कई बार यूरोपियन यूनियन के पत्रकारों को मुंह तोड़ जवाब दिया है, लेकिन ये जो स्खलन है, ये जो जिस प्रकार की पत्रकारिता अभी इस इशू पे चल रही है, क्या लगता है आपको क्यों ये हो रहा है?
देखिए, इस सवाल में ही जवाब छिपा हुआ है। नरेंद्र मोदी की जब से ये छह दिवसीय यात्रा शुरू हुई है और जापान के हिरोशिमा पहुंचे, जी सेवन समिट में ऑब्जर्वर की हैसियत से भारत है।
जी।
अब तो लगता है कि 2024 में जब वापसी हो जाएगी नरेंद्र मोदी की तीसरी बार, तो ये जी सेवन के बजाय जी एट हो जाएगा और भारत की भी इसमें एंट्री हो जाएगी। वो केवल अब आ, पेश आ, आपके मूक दर्शक की स्थिति में नहीं रहेगा, केवल ऑब्जर्वर की भूमिका में नहीं रहेगा।
हम्म।
आते हैं मूल मुद्दे पर। जब जी सेवन की मीटिंग चल रही थी, शुरू होने वाली थी, तो अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडन खुद चल करके मोदी के पास आते हैं, उनको गले से लगाते हैं।
हम्म। जी।
एक समय ऐसा भी आता है जब जो बाइडन उनसे कहते हैं कि आप अमेरिका में कितने लोकप्रिय हैं आपको पता भी नहीं है।
अभी 22 जून को जो व्हाइट हाउस में आपके सम्मान में हम भोज करने वाले हैं, उसमें शामिल होने के लिए लोग कहाँ-कहाँ से सिफारिशें लगवा रहे हैं, बता नहीं सकता।
हम्म। हम्म।
और आपकी लोकप्रियता को देखते हुए मुझे भी आपसे ऑटोग्राफ लेने की इच्छा हो रही है। ये हँसते हुए उन्होंने कहा।
हम्म।
ये शो करता है कि नरेंद्र मोदी का जो जलवा है वो सात समंदर पार यूएस में भी लोगों के सिर चढ़ करके बोल रहा है। क्यों हो रहा है ये?
जी।
ये जरा सोचने वाली बात है। जो ग्लोबल रेटिंग एजेंसी है वो भारत की नहीं है और उसे पैसे दे करके रेटिंग तैयार नहीं कराई जा सकती है।
हम्म।
पिछले दो साल से लगातार नरेंद्र मोदी ग्लोबल रेटिंग में टॉप पर बने हुए हैं और बाकी सारे के सारे पीछे हैं।
हम्म।
इसके अलावा भी बहुत सारे कारण हैं जिनकी वजह से ब्रिटेन के जो प्राइम मिनिस्टर हैं ऋषि सुनक, वो भी गर्मजोशी से मिलते हैं।
हम्म।
जापान में उनका भावभीना स्वागत होता है। इसके अलावा आपके फिजी और जो आपका पापुआ न्यू गिनी, वहाँ का सर्वोच्च सम्मान उनको मिलता है।
जी नहीं। हम्म।
इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर पापुआ गिनी में जब वो लैंड करते हैं, उनके पैर छूते हैं वहाँ के प्रधानमंत्री। ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री उनको बॉस बताते हैं। और जिस तरह का हमने वातावरण लंदन में देखा था, जिस तरह का हमने अमेरिका में देखा था जब डोनाल्ड ट्रंप के साथ वो शायद होस्टन में थे, वहाँ पर एक बहुत बड़ी रैली हुई थी और अमेरिका भर से भारतीय पहुँचे थे।
हम्म, हम्म।
लंदन में भी यही हाल थे जिसमें प्रसून जोशी जो हैं उनका इंटरव्यू कर रहे थे।
हम्म।
और एक बार उनसे पहले तब के प्रधानमंत्री ने इनको इंट्रोड्यूस किया था लंदन में, और अब ये यहाँ ऑस्ट्रेलिया में, कई देशों में हालांकि वो भारतीयों से इसी तरीके से रूबरू होते रहे हैं, उनसे मुलाकात करते रहे, उनका मनोबल बढ़ाते रहे, भारत में जो प्रोग्रेस हो रही है उसके बारे में भी बताते रहे। लेकिन ऑस्ट्रेलिया में आज सिडनी में जो सीन देखने को मिला ये अद्भुत था, अद्भुत जिसको कहते हैं।
ठीक बात। <laughs>
और ये
मैंने तो अपनी लाइफ में ऐसा नहीं देखा था कभी, मतलब इवन बोस्टन में भी नहीं।
जी, तो वहाँ के प्राइम मिनिस्टर का ये कहना कि साहब अमेरिका के जो गायक हैं ब्रूस स्प्रिंगस्टीन, ऐसा उनका भी स्वागत नहीं हुआ जैसा नरेंद्र मोदी का हुआ है।
हम्म।
तो इस तरह के सीन जब आएंगे और दुनिया भर में जब इनको आ, मतलब केवल लेजिटिमेट नहीं किया जाएगा बल्कि इनका सम्मान किया जाएगा आगे बढ़ करके। बहुत सारे देश अब तक इनको अपने यहाँ का सर्वोच्च नागरिक सम्मान दे चुके हैं। तो ऐसे में जो यहाँ हिंडनबर्ग की रिपोर्ट को लेकर के छाती पीटना शुरू करते हैं, पार्लियामेंट नहीं चलने देते हैं, पार्लियामेंट के बाहर भी हो हल्ला करते हैं और जब सुप्रीम कोर्ट की कमेटी जांच करती है तो पाती है कि उसमें तो कुछ है ही नहीं, उसमें तो कोई गड़बड़ी हुई ही नहीं है।
हम्म। हम्म।
हिंडनबर्ग की वो फर्जी रिपोर्ट थी जिसमें हमारे यहाँ के सबसे बड़े उद्योगपति को बदनाम करने की कोशिश की और लगे हाथ प्राइम मिनिस्टर को भी बदनाम करने की कोशिश की। देखिए, जब ऑस्ट्रेलिया में सिडनी में ये कार्यक्रम चल रहा था, उस समय हमारे देश में भी दो तीन कार्यक्रम चल रहे थे।
हम्म। हम्म।
एक तो कलकत्ता में युग पुरुष पहुंचे हुए थे पंजाब के मुख्यमंत्री को लेकर के, और राघव चड्ढा को, सौरभ को, आतिशी को, इन सबको लेकर के पहुंचे हुए थे।
जी। जी।
तो ममता बनर्जी के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे।
हम्म।
क्यों कर रहे थे? ऑर्डिनेंस को लेकर के, और इसलिए कि मीडिया में मोदी का कार्यक्रम किसी तरीके से डाइवर्ट किया जाए।
हम्म। हम्म।
दूसरा कार्यक्रम जो हो रहा हो रहा था वो मनीष सिसोदिया को राउज एवेन्यू कोर्ट में पेश करने के लिए लाया गया था। वहां वो मीडिया से बात करने पर आमादा थे, जबकि वो न्यायिक हिरासत में है। इससे पहले भी वो न्यायिक हिरासत में एक दो इसी तरह के बयान दे चुके हैं।
हाँ।
दिल्ली पुलिस और वहां जो अधिकारी थे उन्होंने तय कर रखा था कि इनको मीडिया से बात नहीं करने देंगे, और यही न्याय सम्मत भी है।
हम्म हम्म।
अगर कोई पुलिस कस्टडी में है या न्यायिक हिरासत में है तो वो मीडिया से बात नहीं कर सकता और मीडिया उनसे बात नहीं कर सकते।
हम्म। हम्म।
लेकिन आज का जो मीडिया है वो सारी नैतिकताएं चूर चूर कर चुका है, जो परंपराएं हैं उनको भी खूंटी पर टांग चुका है, और वो चाहे अतीक और अशरफ हों, चाहे मनीष सिसोदिया हों, उनसे बातचीत करने के लिए भी पहुंच जाता है, जबकि वो कस्टडी में होते हैं, न्यायिक हिरासत में होते हैं।
हम्म।
तो वहाँ पुलिस अधिकारियों ने उनको रोका। रोकने के चक्कर में पुलिस अधिकारी का एक हाथ एक कंधे पर था, दूसरा हाथ दूसरे कंधे पर था। वो जो दूसरा हाथ था वो उनकी गर्दन पर भी चला गया। इसको लेकर के आम आदमी पार्टी ने तमाशा करना शुरू कर दिया और ये कहा कि ये तो मिसबिहेव किया गया है देश के और दुनिया के सबसे सफल शिक्षा मंत्री के साथ।
हम्म। तमाशा किया। जी।
तो ये सब ड्रामे इसलिए किए जा रहे हैं कि जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के कार्यक्रम चल रहे हैं उनमें हल्का सा काला सा एक दाग लगाने की कोशिश की जाए या लोगों का ध्यान डाइवर्ट करने की कोशिश की जाए।
हम्म।
तीसरा कार्यक्रम जिसका मैं जिक्र कर रहा हूं, मल्लिकार्जुन खड़गे का बयान।
हम्म।
अभी एक दिन पहले राजीव राहुल गांधी का बयान आया कि जी नई पार्लियामेंट का उद्घाटन नरेंद्र मोदी को नहीं करना चाहिए, इसका उद्घाटन राष्ट्रपति से कराया जाना चाहिए।
हम्म। हम्म।
क्यों भाई?
हम्म।
जब इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री थी तो वो संसद की एनेक्सी का उद्घाटन क्यों कर रही थी? जब आपके पिताजी राजीव गांधी प्रधानमंत्री थे, वो संसद में बनी लाइब्रेरी का उद्घाटन क्यों कर रहे थे?
लाइब्रेरी का।
और आपका कंट्रीब्यूशन क्या है नई पार्लियामेंट में? जब सेंट्रल विस्टा जब सेंट्रल विस्टा को मोहर लगाई नरेंद्र मोदी सरकार ने, तब तो आप इसका विरोध कर रहे थे।
<laughs>
आपने वकीलों की फौज
पूरा Congress और पूरा मीडिया हाउस इसके खिलाफ था सर।
पूरी पूरा जो इनका प्रयास था सुप्रीम कोर्ट में इसको रोकने का, किसी तरीके से ना बनने पाए, ये नरेंद्र मोदी को श्रेय ना मिल जाए।
हम्म।
तो नरेंद्र मोदी के जितने भी अच्छे कार्य कार्यक्रम हैं, काम हैं, प्रोजेक्ट हैं, और जिसके लिए वो सदियों तक याद किए जाने हैं।
हम्म। हम्म।
पार्लियामेंट का शिलान्यास का पत्थर और उद्घाटन दोनों के पत्थर नरेंद्र मोदी के नाम होंगे। अगले डेढ़ सौ साल तक ये पार्लियामेंट रहने वाली है। इतने मजबूत इसको बनाया गया है।
हम्म।
अगले डेढ़ सौ साल तक तो लोग यही कहेंगे ना कि नरेंद्र मोदी के प्रधानमंत्री रहते हुए नई पार्लियामेंट मिली थी।
जी।
ये इनको बर
सावरकर जी के जन्मदिन के उपलक्ष्य में।
तो ये इनको बर्दाश्त नहीं हो रहा है।
<laughs>
इसलिए खड़गे साहब क्या कह रहे हैं कि एक दलित राष्ट्रपति, वनवासी राष्ट्रपति, उनसे उनके हाथों कराया जाना चाहिए।
हाँ। हम्म।
जब इनको प्रत्याशी बनाया गया था तब आपको याद नहीं था कि ये दलित या वनवासी राष्ट्रपति हैं, इनको मतलब अपोज ना किया जाए, इनके सामने प्रत्याशी खड़ा ना किया जाए और इनको चुना जाए।
हम्म। हम्म।
आज आपको ये सब चीजें याद आ रही हैं। तो ये लोग अगर खुन्नस नहीं खाएंगे नरेंद्र मोदी की बढ़ती लोकप्रियता से और उनको मिलते सम्मानों से, तो इनकी राजनीति कैसे चलेगी?
हम्म।
क्या ये अपनी अपनी दुकानों पर ताला लगा दें?
हम्म। हम्म। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। दर्शकों से निवेदन है वो वीडियो को लाइक करेंगे। मैंने कहा था शो के आखिरी हिस्से में आज एक जबरदस्त रिपोर्ट दिखाऊंगा। पिछले कोविड के बाद से इस देश की सभी Khan market gang media house ने कहा भारत का बैंक बर्बाद हो गया, सबको लोन बांट रहे हैं, भारत की इकोनॉमी खराब हो गई। मैं बताऊं, जब Congress ने सत्ता 2014 में छोड़ा था तो बैंकों पे कर्ज था, बैंक प्रॉफिट में नहीं थे, वो भी एक तो नहीं अस्सी हजार करोड़। और 2023 की पीएसयू बैंकों की रिपोर्ट आई है, public sector bank total profit crosses 1 lakh crore mark in FY 2023।
आप इसमें लिखा हुआ है, आप देख लीजिए, जो नेट लॉस था 2017 तक पचासी हजार करोड़ का था। तो पांच साल में नरेंद्र मोदी ने और निर्मला सीतारमन जी की जोड़ी, अब तो जेटली जी नहीं रहे, इन्होंने ऐसा क्या किया जो देश के बैंकों की तस्वीर बदल गई, वो भी सरकारी बैंकों की। आपको याद होगा पार्लियामेंट में नरेंद्र मोदी जी ने एक बार कहा था, एसएमएस के द्वारा लोगों को, बैंकों को फोर्स किया गया था बैड लोन देने के लिए। सारा इल्जाम नरेंद्र मोदी पे रवीश कुमार से लेकर के तमाम खान मार्केट गैंग के पत्रकार लगाते रहे, लेकिन आज इस मुद्दे पे कोई बात नहीं कर रहा है। एक दर्शक कह रहे हैं लिंक शेयर कीजिए इस न्यूज का। मैं आपको दिखा दूं कि ये न्यूज जो है, आप इकोनॉमिक्स टाइम्स का ये न्यूज है, ठीक है। डेट जो है आप देख लीजिए, कल की डेट का है, इक्कीस मई का है, इसमें यह बताया गया है एक लाख करोड़ का प्रॉफिट। वैसे आप गूगल पे भी सर्च कर सकते हैं, आपको मिल जाएगा ये न्यूज। अब जो मैंने ये ब्लास्ट किया है, इस पे आपने सुना दो दिन में कोई डिबेट हो रहा हो उन्हीं खान मार्केट गैंग के द्वारा? तो ओमकार सर से आखिर में प्रश्न लेंगे। वैसे मैं आपसे निवेदन करूंगा, ये जो मैंने अभी डिस्क्लोज किया ना, इसको अगर पॉसिबल हो तो आप दो मिनट का ये काट करके मुझे एडिट करके व्हाट्सएप कर दे, ताकि हम लोग इसको ट्वीट भी कर देंगे। अब ओमकार सर, इस पे कोई बात क्यों नहीं कर रहा है?
क्यों करेंगे? अभी जब इन्होंने ये हिंडनबर्ग की रिपोर्ट पर अडानी पर स्यापा किया था, छाती पीट-पीट करके, इन्होंने कितने बड़े झूठ बोले थे।
हम्म।
इन्होंने कहा था कि एसबीआई ने जो लोन दे रखा है अडानी को
हम्म। एसबीआई डूब गया, एलआईसी डूब गया, सब डूब गया।
हाँ, तो वो बर्बाद हो गए, चौपट हो गए और जिन्होंने एलआईसी में अपना पैसा लगा रखा था, एलआईसी ने भी गौतम अडानी को ऋण दिया हुआ है, तो लोगों का वो पैसा भी एलआईसी में डूब गया है, लोग तो बर्बाद हो गए हैं। मतलब इतने बड़े-बड़े झूठ बोलते हैं आप।
हम्म, हम्म।
बाद में एलआईसी ने भी एक स्पष्टीकरण दिया, एसबीआई की तरफ से भी आया और उन्होंने बताया कि टोटल जितना हम लोन के रूप में देते हैं उसका एक प्रतिशत भी हमने गौतम अडानी के कारोबार को नहीं दिया है।
जी। हम्म।
और हमारा जो हमारे पास जो उनके शेयर्स हैं, हम अभी भी प्रॉफिट में हैं, हमारा कोई नुकसान नहीं है।
सही बात। हम्म, हम्म।
हमारे यहाँ जो लोगों ने खाते खोल रखे हैं या अपना पैसा दिया हुआ है, वो कहीं नहीं गया है, कोई हम प्रॉफिट में हैं, कोई डूबा नहीं है। तो ऐसे गैर जिम्मेदार विपक्ष से आप क्या उम्मीद करिएगा? ये तो पूरा पब्लिक डोमेन में है कि जो ये नीरव मोदी, आपके विजय माल्या, तमाम जितने भी ये चेहरे हैं, इनको लोन पर लोन किसने दिलवाया, कैसे दिलवाया, फ़ोन करके दिलवाया गया।
हम्म। हम्म।
और जब वो लेकर के भाग गए तो उसके बाद ठीकरा ठीकरा फोड़ने की कोशिश की गई अरुण जेटली के और नरेंद्र मोदी के सिर पर।
तो मोदी पे दोष।
वो भी सारी कथा कहानियाँ झूठी निकली और सच्चाई सामने आ गई।
हम्म। ठीक बात।
और अभी जितना भी मतलब बैंकों का लोन बकाया था, जो फंसा हुआ था, जिसको कह देते हैं ना ये कि साहब बड़े उद्योगपतियों का आपने माफ़ कर दिया, वो कभी माफ़ नहीं होता है। या तो इनको समझ नहीं है या लोगों को ये बेवकूफ़ समझते हैं।
हम्म।
वो राइट ऑफ नहीं होता है, उसको रख दिया जाता है, लेकिन उसकी वसूली के लगातार प्रयास होते हैं।
हम्म।
तो बहुत बड़े पैमाने पर वसूली का भी काम हुआ है।
हम्म।
और बैंकों की जो स्थिति है, जो रिपोर्ट है, वो बता रही है कि विपक्ष सिर्फ और सिर्फ मोदी सरकार को बदनाम करने के लिए झूठ पर झूठ बोलता आया है, सच्चाई कुछ और है।
हम्म। हम्म। सही बात है। दर्शकों से निवेदन है वो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे। एक सवाल आया है, उस सवाल को हम पूछ लेंगे। Why did Sonia ji inaugurated many projects? हाँ, ये सवाल द्विवेदी जी का अच्छा है। ये बात आप खड़गे जी से पूछिए, क्योंकि हम तो इस प्लेटफॉर्म पे उन्हीं को एक्सपोज ही कर रहे हैं। और मैंने तो कह दिया है कि 2024 के चुनाव तक आप मुझसे उम्मीद भी ना रखें कि मैं नरेंद्र मोदी जी की आलोचना करने वाला हूं, क्योंकि ये धर्म युद्ध है और धर्म युद्ध में मेरा, मैंने सोच लिया है कि मेरा धर्म किस तरफ है। मैं मानता हूं कि जब इस देश में पत्रकार बैंकों पे झूठ बोल सकते हैं, इस देश के लोगों का करोड़ों रुपए डुबाने के लिए अडानी हिंडनबर्ग पे अडानी को डूबते हुए देख के स्वयं खुश हो सकते हैं और अडानी के बहाने जो है इस देश के लोगों के भी रुपए डूब रहे थे और वो बड़ा आनंदित हो रहे थे झूठ फैला करके, उन लोगों के झूठ से कहीं अच्छा है हमारा सत्य, और हम वही दिखाएंगे। ओमकार सर, शो में आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, बात करने के लिए।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका भी। Thank you so much. सभी को नमस्कार।
जय श्री जय श्री राम। दोनों चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और सपोर्ट करने के लिए लिंक्स जो है वो डिस्क्रिप्शन में है या स्क्रीन पे है।
जय श्री राम।
धन्यवाद।